हाई स्वाइब आप सब का आए को नहीं और फ्रेस वीडियो में और आज जो है हम कोई भी ब्लॉग आप लोग को नहीं दिखाने वाले हैं बस यह एक छोटा सा हमारा चैलेंज है कि आज जो है दे हैं संडे और फिलाल लगभग 11 वज रहे हैं आपको अपने वाच में दिखा तो यहां से हम कोशिस कर रहे हैं कि आठ आवर का चैलेंज ले आज और आठ आवर की जो है स्टडी कंप्लीट कर ले तो देखते हैं और यह मैं स्टडी आज दीन और रात दोनों को मिला के करने वाला हूं क्योंकि आठ आवर एक साथ नहीं हो सकता है मैं बीच बीच में अब कुछ है तो चलिए आज की स्टडी को स्टार्ट करते हैं तो एक लिस्ट वर और टू आवर होने के बाद ही में कोई प्रेक लूँगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो गाइस जो हमारा तो आवर पहला था उसके स्टडी हमें कम्प्लीट कर लिए और मैंने ये दो दो आवर का चार बाट कर दिया है ताकि अच्छे से में परपाऊ और थुरा सा रेस्ट भी कर लूँ तो अभी टाइम जो है मैं आपको अपने वाच दिखा दूँ ओ किदर हो तो देख सकते हो आप 8 बज़ चुका है और मैंने स्टार्ट किया था तो पहला दो घंटा कम्प्लीट है तो चलते हैं आगे अभ और मैं जो है अपना सेकेंड पार्ट जो है उसको अब दो घंटे वादी जो है दो घंटे की स्टाडी मुझे करनी थी वो करना मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं मैं आपको एगवा टाइम दिखा दूँ तो आपको देख सकते हो दो बज़ रहा है तो पहले चार जो घंटे हमारे वो कबर होती है और टाइम अभूती पहा है चार काफी जादा थकान भी महसूस हो रहा है मैं टाइम अपनों को दिखा देख सकते हो तो काफी जादा थकान महसूस हो चुकी है और नीन जासा आ रहा है लेकिन प्रेट में भूख भी बहुत जादा है तो फिलाल कुछ नास्ते के लिए बनाया जाएगा फिर उसको खाते है फिर थोरा सा रेस्ट करेंगे और बाकी के जो चार आवर है वो मैं रात को कॉंप्रीट करूंगा जैसा कि मैं बताया था तो मैं एक चीज आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि ठीक है स्टेटी करना कि अगर आपके पास स्टेटी है तो अच्छा है बट ये नहीं कि हाँ आप घंटों पुराने के लिए पराई करो नहीं आप आधी घंटे की पराई करो नेकिन उसको एकड़म हंडेट प्रसेंट तो टाइम अभी 4.45 हो रहा है और आपको दिख रहा हो कि मैं कहीं जा रहा हूं जी हाँ कॉलेज जा रहा हूं थोड़ा सा क्रिकेट खेलने बहुत दिन बाद मैच है आज तो कॉल आया था कि आने के लिए तो चलो खेल लिया जा थोड़ा सा मैं ज्यादा फ्रेस होता है पत अब चिर्चेम अपना बुटिं पर वापस आ गया है तो थोड़ा सा क्रिकेट खेलने चले गए थे थोड़ा सा था थाकावन में नसू चो रहा है लेकिन खाना वारने के टाइम में वो आठ बजे के बाद स्टार्ट किया जाता है तो साथ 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 के बीच मैं एक घंटे कर लोगा तो चलिए यह वाली जो एक घंटे है उसका में चांट करता हूं तो गाइज अभी जो है समय हो चुका है रात का दस बच चुका है और खाना पीना खा लिया हमने और यह हमाला आखरी सेठ है जो कि तीन गंटे का होने वाला आमने पास गंटे कवर कर लिया है आज तो चलिए आज के इस लास्ट चट को स्टाट करते हैं तो गाइज फाइमली जो हमारा एट आवर स्टडी चैलेंज था वो हो जाता है अब कंप्रीट क्योंकि अभी मैं आप सो को अपना टाइम दिखा दू यह दूसरे फोन में तो आप देख सकते हो कि बारा बज के अठावन मिनट हो रहा है यान कि एक बजने वाला है और स्टडी कंप्रीट करता हूं तो यह मेरा नौ आउर हो जाएगा कंप्रीट का तो बहुत अच्छा लग रहा है कि क्वी और मुझे खुसी हो रही है कि मैंने यह कंप्रीट किया और इससे थोड़ा अच्छा लगा और मैं एक चीज इस वीडियो के थुरू आपको बताना चाहा हूं कि ऐसा नहीं कि अगर आपको पढ़ना है तो उसके बाद कुछ और नहीं कर सकते हो मैंने आपको आप देखे कि मैं अच्छे खासा रेस्ट किया फोन भी यूज किया खाना वाना सब बनाय गेम खेलने भी मैं गया कॉलेज फिर वहां साया फिर इन सब चीज करने के बाद मैं पढ़ाई भी किया और वह भी नौ घंटे के स्टडी मैंने कंप्लीट की तो काफी ज्यादा अच्छा लगा तो जो लोग प्रेसर में हो जाते कि मैं इतना ज़ादा स्टडी कैसे कर सब्सक्राइब वाटन अभी तक नहीं दबाया ताकि ऐसे और अच्छी अच्छी कॉंटेंट्स आपको रोज देखने को मिलें मिलते हैं फिर से किसी नेक्स वीडियों में तब तक लिए बाइबाई लब यू